तो आपसे simple question यह का गया है कि एक system ऐसा है जिसमें density का value क्या है बेटा उस system में density है 128 kg पर मीटर cube ठीक है आपको ऐसा system दिया हुआ है second system जिसमें unit mass किता दिया हुआ है 50 gram और unit length किता दिया हुआ है 25 cm तो इस second system में इसकी numerical value क्या होगी numerical value का मतलब क्या होता है जो भी physical quantity होती है किसी physical quantity को हम numerical value into unit की form में denote करते हैं जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है साब साब तो इसका first system में numerical value कितना है 128 और unit कितना है kg पर meter cube तो ठीक है यहाँ पर आपका physical quantity n into u होता है अब बात समझे यह first system में second system में first system से second system में जब मैं जाता हूँ तो मेरा numerical value change होगा क्योंकि मेरा unit change हो रहा है बात समझ में आई मगर अगर मेरा physical quantity change नहीं होता है physical quantity density रहेगा तो में इसको n1 u1 is equal to n2 u2 के बाराबर लिख सकता हूँ और यह समझ लो कि second system में numerical value पता करना है यानि n2 is equal to हो जाएगा n1 divided by u1 divided by u2 अब मैंने आप से यहाँ पर एक चीज बात कही unit mass और unit length यहाँ पर second system में unit mass कितना है 50 gram और यह unit length कितना है 25 cm first system में कितना है unit mass एक kilo कैसे है इस 128 को में इस तरह से into 1 kg divided by 1 meter का cube लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता यानि first system में unit mass कितना है 1 kg और unit length कितना है 1 meter अब समझो बात को जैसे आप 10th class में थे तो आपके graph के question आते होंगे अब graph के question में मान लीजे एक से से लंबाई 50 cm आ गई तो आप 50 cm की length तो नहीं खीचते थे ना आप क्या करते थे आप एक डबा जो दा था 1 cm को 5 cm यह 10 cm मानके 10 20 30 40 50 5 cm के अंदर ही 50 cm खीच देते थे तो वस यही बात है यहाँ पर जो unit mass है वो 50 gram के बराबर है और यहाँ जो unit length है वो 25 cm के बराबर है तो भया इस से आपका answer जो है clear हो लिखेंगे उसका dimension लिखेंगे unit का मतलब dimension ही लिखते हैं तो density का ही है वाईया तो density का kg per meter cube सामने उसने दिरखा unit तो kg का होता है m divided by l cube यानि यह हो जाएगा आपका ml का पार माइनस 3 density का dimension कितना हो जाएगा ml का पार माइनस 3 तो n2 n1 क्या होगा numerical value in first system वो किता दरखा आपको 128 u1 हो गया बेटा आपका m1 l1 का पार माइनस 3 और u2 हो जाएगा आपका m2 l2 का पार माइनस 3 एक और step बढ़ाऊंगा मैं जिसकी आपको कोई जरत नहीं है यह हो जाएगा आपका m1 divided m2 अगर आप practice बहुत ज़्यादा कर लेंगे तो यह second जो है second step इसको आप easily उड़ा सकते हैं अब एक और बात ध्यान में रखो l1 divided by l2 का पार माइनस 3 है तो क्या मैं इसको l2 divided by l1 का पार 3 लिख सकता हूँ simple algebra है minus 8 आते हैं यह term जो है reverse हो जाएगा simple सी बात है अब इस चीज को हम पढ़ते पढ़ते हैं इसकी value रखेंगे यह हो जाएगा 128 m1 है mass in first system तो mass in first system किता है वेटा आपका 1 kg और mass in second system बतलब unit mass in second system और unit mass in first system यह इनका असली meaning होता है तो unit mass in second system किता है वेटा 50 gram unit length in second system वो है 25 cm और unit length in first system वो है 1 meter 1 meter तो इसको 1 meter लिख देते हैं इसका power कितना है वेटा 3 है इसको मत बूल जाना बस तो यह हो गया 128 एक kg में होता है 1000 gram और यह होता है 50 gram 25 cm और एक में होता है 100 cm इसका भी power 3 है यह gram से gram गया यह centimeter गया पच्चे से सो जाएगा चार बार और यह 0 से 0 खतम पांस से सो जाएगा 10 bar यहाँ पर इसको 4 से 20 मत कार देना वहाँ power 3 है उसको भी थोड़ा ध्यान में रखें तो 128 इंटू यह 20 बचेगा यहाँ पर यह 1 by 4 का power 3 है तो इसको मैं 3 time लिख देता हूं 4 का जाएगा पिटा 32 times यह 4 से जाएगा पिटा 8 times और यह 4 जाएगा 2 times तो बचा 2 इंटू 20 2 इंटू 20 किता हो जाता है पिटा आपका 40 तो 40 कहाँ दिया है option में option number C ठीक है